अठहत्तर साल के अमिताभ बच्चन मुंबई के अस्पताल में भर्ती, जानिए सच्चाई। बॉलीवुड मेगास्टार अमिताभ बच्चन अमिताभ बच्चन करीब दो महीने पहले कोविड उन्नीस पॉजिटिव पाए गए थे, जिसके बाद उनका इलाज मुंबई के नानावती अस्पताल में हुआ था। बिग बी इस वक्त K B C की शूटिंग में व्यस्त हैं। इसी बीच तमाम मीडिया और सोशल मीडिया प्लेटफार्म पर यह बताया गया कि अभिनेता को शनिवार को मुंबई के नानावती अस्पताल में दोबारा भर्ती कराया गया था। क्या है सच? हालांकि हमारी सहयोगी वेबसाइट D N A में प्रकाशित खबर के अनुसार अमिताभ बच्चन अस्पताल में भर्ती नहीं हैं और वे हम मुंबई में अपने घर पर हैं। मीडिया में ऐसी खबरें थी कि अठहत्तर वर्षीय अभिनेता को चोट के कारण भर्ती कराया गया था और शनिवार से उनका इलाज चल रहा है, जो कि सच नहीं है। पोलैंड सरकार का फैसला। इस बीच पोलैंड ने यह फैसला लिया है कि वह अपने शहर व्रोकला में एक चौक का नाम बॉलीवुड के महानायक अमिताभ बच्चन के पिता हरिवंश राय बच्चन के नाम पर रखेगा। इस बात की जानकारी खुद अमिताभ ने अपने social networking site Instagram account पर दी है। हालांकि यह पहला मौका नहीं है जब अमिताभ के बाबूजी को यहां सम्मानित किया जा रहा हो। इससे पहले भी साल दो हज़ार उन्नीस में यूरोप के सबसे पुराने चर्चों में से एक पोलैंड में हरिवंश राय बच्चन के लिए प्रार्थना रखी गई थी। बिग बी ने कहा, गर्व है। अमिताभ बच्चन ने रविवार को इंस्टाग्राम पर एक फोटो शेयर की जिसमें लिखा हुआ है, स्क्वायर चौक, हरिवंश राय बच्चन, व्रोकला। पोलैंड ने फैसला लिया है कि व्रोकला में एक चौक का नाम उनके पिता के नाम पर रखा जाएगा। दशहरा पर इससे अच्छा उपहार कुछ और नहीं हो सकता था। परिवार के लिए, व्रोकला में भारतीय समुदाय के लिए और भारत के लिए अत्यंत गर्व का क्षण। अमिताभ द्वारा शेयर की गई तस्वीर अब सोशल मीडिया पर जमकर वायरल होने लगी है। अमिताभ के इस पोस्ट के बाद से लोग लगातार उन्हें बधाई दे रहे हैं और साथ में यह भी कर रहे हैं कि यह गर्व की बात है।